हेलो एवरीवन, तो जैसे कि आप सभी को पता है कि jkssb वालों ने finance sub inspector की डेट आउट कर दी है। That is going to be held from the twenty of December, मतलब कि अब आपके पास 40 दिन से भी कम समय है। तो बच्चों के मन में एक ऐसा क्वेश्चन उत्पन्न हो रहा है, ऐसा एक प्रश्न आ रहा है कि सर अब आगे क्या अप्रोच रहना चाहिए, कैसे हमें आगे प्रोसीड करना चाहिए, क्या हमारी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए। तो इस वीडियो के जरिए मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी क्या नेक्स्ट 40 डेज, नेक्स्ट 38 डेज की क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए ताकि आपका ये एग्जाम क्लियर हो जाए। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, मैं आपको गारंटी देता हूं ये आपको बहुत आगे मदद करने वाली है। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिलेबस। ये आपका सिलेबस आप सभी को होता है कि आपका 120 नंबर का ये पेपर है, दो घंटे का टाइम मिलेगा आपको। इसमें आपकी छह सेक्शन है, ठीक है, आप सभी को होता है सिक्स सेक्शन है, हर एक सेक्शन 20 मार्क्स में डिवाइड है। मैं कहूंगा बहुत बढ़िया। जैसे हम बात करें finance account assistant में दो सेक्शन है 30 नंबर की, बाकी दो हैं 10-10 की। बच्चे कहते हैं कि हाँ जीके और अकाउंटेंसी मेन रोल प्ले करेगी, 10-10 वाले पे कोई फोकस ही नहीं करता। तो इसमें क्या किया jkssb वालों ने, हर एक सेक्शन 20 नंबर की रखी है। तो सेक्शंस आपकी है एक जनरल इंग्लिश, नेक्स्ट आपकी जीके सिंपल इन्होंने दे दी है, and next one is GK with special reference to J and K. फिर आपकी आती है जनरल साइंस, नेक्स्ट आपकी mental ability and the last one is a computer application. तो आपको पता है ये आपकी छह सेक्शन है, 20-20 मार्क्स ईच। अब पहली अगर टॉपिक की बात करें, that is पहली सेक्शन हमारी है जनरल इंग्लिश। ये बेसिक है आपका अकाउंट, finance account assistant में भी सेम इंग्लिश है। चाहे आप किसी भी कॉम्पिटेटिव के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो this type of English is basic. ये जो इंग्लिश है ना ये बेसिक है, ये आपको आनी ही चाहिए। अगर आपने अभी प्रिपरेशन करने की सोच रहे हो आगे आने वाले किसी एग्जाम के लिए, तो ये इंग्लिश तो सबसे पहले आप पकड़ लो, ये आपको हर कॉम्पिटेटिव में मदद करेगी। आपके हो गए टेंसेस, मस्ट, मॉडल्स, आपके हो गए idioms and phrases, synonyms antonym. Synonyms antonym पे आजकल jkssb बहुत क्वेश्चन पूछे, मैं आपको बता दूं। आपके phrases, pronouns, homonyms and homophones, ठीक है, prepositions, pair of word with meaningful sentences, इसमें मैच द फॉलोइंग में मैक्सिमम पूछती है अगर मीनिंग सेंटेंसेस बोलो तो, ठीक है। ये कुछ बेसिक टॉपिक है, इसके बारे में मैं कहूंगा कि ये मस्ट है, ये आपको आनी चाहिए, इसकी कोई प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं है। तो आगे अगर हम बात करें, हमारे दो सेक्शन आती है जीके की, एक GK with special reference to J and K, इसके ऊपर मैं बात करूं सबसे पहले GK with special reference to J and K, इसकी प्रॉपर प्ले आपको कहूं कि हर एक वीडियो हमारे finance account assistant वाले प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप उधर से ये सारे टॉपिक्स कवर कर सकते हो। इधर से आपके 20 नंबर की है, मैं कहूंगा ये 20 नंबर अपने पक्के करो, मतलब 20 में से हम टारगेट अगर रखें कि हाँ इसमें मेरे सेवनटीन एटीन मार्क्स तो आने ही चाहिए, क्योंकि अभी मैं सेवनटीन एटीन इसके ज्यादा क्यों बोल रहा हूं अभी मैं आपको रीजन बताऊंगा उसका, ठीक है। तो इसके सेवनटीन एटीन मस्ट रखो, क्योंकि आपने टारगेट रखना है कि इस पेपर में हंड्रेड के ऊपर मैंने मार्क्स लाने ही लाने हैं, क्योंकि कट ऑफ हाई जाने वाला है। आगे पेपर पे भी डिपेंड करता है कि पेपर कैसा आएगा, क्योंकि पोस्ट कम है ना, आपको वो भी पता है, पोस्ट भी मैटर करती है। तो पेपर जब आएगा तब एक्चुअल आपको पता चल जाएगा कि कट ऑफ किस, किसके राउंड रहेगा। अभी मैं यही कह रहा हूं कि अभी आपके मन में ये होना चाहिए कि 100 तक मैंने मार्क्स लाने हैं। अब मैंने आपको इसमें क्यों बोला कि आपने 17-18 मार्क्स जरूर लाने, that the reason behind this is the first section of GK. आप देख सकते हो ये भी 20 नंबर की है और मैं बता दूं ये जो सेक्शन है डिसाइडिंग फैक्टर रहेगा, ये आपकी सिलेक्शन डिसाइड करेगा। जो 20 नंबर की ये सेक्शन है, मैं बता दूं इसमें देखो टॉपिक्स अगर बात करें, इसमें टॉपिक्स ना 20 नंबर की है चाहे, लेकिन टॉपिक्स आप देख सकते हो 23 टॉपिक्स है इसमें टोटल, मतलब एक क्वेश्चन भी नहीं किसी में से। कितने ऐसे टॉपिक्स होंगे जिसमें से एक क्वेश्चन भी नहीं आएगा। तो ये देखो आपके 20 नंबर की सेक्शन है, तो इसमें आपने थोड़ा स्मार्टली वर्क करना है, थोड़ा सूझबूझ से काम करना है। मैं बता दूं ये जो आपके टॉपिक्स हैं इसमें से आपको देखो इतने बड़े बड़े टॉपिक है, अगर ये सिलेबस, इसका जो 20 नंबर का सिलेबस है आपको किसी एक पेपर में भी डाल तो वो भी इनफ है। आप देख सकते हो इधर पहले एक टॉपिक आ गया first in world, first in India, ठीक है, पॉपुलर पर्सनैलिटीज, इसमें जे एंड के की बात नहीं हो रही, इसमें ऑल ओवर पर्सनैलिटीज हमें करनी पड़ेंगी। The newspaper world, languages and culture, international organisation, ठीक है। अब देखो स्मार्टली कैसे वर्क करना है। अगर तो जिन्होंने प्रिपेयर किया मैं उनको डिमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ, वेल एंड गुड आपने इसे प्रिपेयर किया है, लेकिन आप अगर इसका टारगेट रखें कि हाँ सर 10 से 12 नंबर हम इसमें टारगेट रखते हैं कि इतने लाने हैं, ज़्यादा नहीं लाएंगे, ज़्यादा कभी लालच भी नहीं करना, मैं ये भी कहूँगा, ठीक है। तो देखो 23 नंबर की सेक्शन है और इसमें सिलेबस इतना वास्ट है। अब मेरी ओर से ये एक कोशिश रहेगी जिसके एक मेन कंपोनेंट्स है, जैसे आपके लिए फर्स्ट इन इंडिया की को मैं कोशिश करूंगा कि एक लेक्चर आपके लिए ले आऊँ। तो और भी अगर बात करें Indian history with special reference to freedom struggle, इसकी आपको प्रॉपरली लेक्चर्स प्रोवाइडेड है। आप ऊपर आई बटन को क्लिक करें, उधर आपको लेक्चर ये मिल जाएगा, ठीक है। उधर से आप देख सकते हो 100 MCQ भी मैंने इसके ऊपर करा दिए। इधर से चलो एक नंबर तो पक्का करो अपना। फिर बात करें लैंग्वेजेस एंड कल्चर, कल्चर भी बहुत बड़ा है अपने में। और ये देखिए ये वाला टॉपिक आप इसको प्रिपेयर कर लीजिए, मैं आपको कहता हूँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ये भी बेसिक है, ये आ, आना चाहिए, इसके बारे में पता होना चाहिए। That communicable disease and cures and prevention, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पढ़ लो, ठीक है। जो जो मैं बता रहा हूँ ना इसमें से अगर ये टॉपिक्स भी आप पढ़ लोगे तो आपके इसमें 10-12 नंबर पक्के हो जाएंगे। फिर अगर बात करें हम नीचे अगर बात करें वर्ल्ड फेमस अवार्ड्स के ऊपर, मैं कोशिश करूंगा कि आप तक इसके ऊपर ना लेक्चर प्रोवाइड कर सकूं, ये मैं कोशिश करूंगा वर्ल्ड फेमस अवार्ड्स के ऊपर। फिर बात करें political and physical division of world, इसके ऊपर मेरा लेक्चर प्रोवाइडेड है वर्ल्ड भी और इंडिया की। अभी मेरा टारगेट है कि नेक्स्ट 2 डेज में वर्ल्ड ज्योग्राफी खत्म कर दूं मैं, उसके ऊपर मेरी 100 MCQ सीरीज चल रही है, 2 लेक्चर और आने हैं। उसके बाद आपके ये मैं सब इंस्पेक्टर फोकस करने वाला हूँ, आपको उसके लिए प्रिपेयर करने वाला हूँ। ये जो 20 नंबर की वाली सेक्शन है ना, इसके लिए मैं प्रिपेयर कर दूंगा कि आपके 12-14 नंबर बन जाए। फिर आगे हम बात करते हैं और कौन सा आपको इसमें पढ़ना चाहिए, that is important rivers and lakes in India, ये इंपॉर्टेंट आपका आता है। इसके ऊपर आप कह सकते हो कि 2 क्वेश्चन क्या पता आ जाए, अगर 2 आगे तो सोने पे सुहागा हो जाएगा मैं कहूँगा। तो और अगर बात करें that is taxation role of I R B I, ये आपका हमने इकोनॉमिक्स एंड अकाउंटेंसी में कवर किया हुआ वाला टॉपिक आप देख सकते हो। Foreign trade and balance of payment ये भी आप पढ़ सकते हो, ये भी छोटा सा टॉपिक है, इतना बड़ा नहीं है अगर फॉरेन ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट। ये मैंने कुछ आपको टॉपिक्स बताए हैं जिनको आप थोड़ा सा फोकस कर लो, आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है, आपका कुछ हद तक स्कोर बन जाएगा। क्योंकि कुछ बच्चे मुझे कहते हैं सर हम ये 20 नंबर की सेक्शन छोड़ दें। देखो अगर आप ये 20 नंबर की सेक्शन ही छोड़ दोगे, आपके पहले ही 100 नंबर का पेपर आएगा, आपके पास 100 नंबर का रह गया। तो 100 में से अगर 100 में से 100 लाना इज वेरी डिफिकल्ट टास्क, मैं कहूँगा वेरी क्या नामुमकिन है, 100 में से 100 भी लाना। अगर आप ये 20 का छोड़ के 100 में से 100 ला दिए वो नामुमकिन है। तो इस जो 100 नंबर है, ये मत सोचिए कि 20 नंबर को मैं छोड़ देता हूं, इस 20 में से आप टारगेट रखिए कि हाँ 10-12 तो लेके आएंगे ही आएंगे। तो उसके लिए मैं आपको प्रिपेयर करा दूंगा आने वाले दिनों में, ठीक है। बस ये दो लेक्चर्स में खत्म होने दो, वो सच आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, वो भी आप देख लेना। फिर बात करें, मैंने ये बता दिया कि special reference to G and K, इसको आप प्रॉपरली कर लो, ये 20 नंबर की है। देखो ये भी हर एग्जाम में आ रही है जेकेएसएसबी, अगर जेकेएसएसबी के एग्जाम की बात करें ये हर एक एग्जाम में है और इसका मटेरियल आपको आसानी से हमारे यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएगा और किसी यूट्यूब से आप प्रिपेयर करें तो उधर भी मिल जाएगा, हर किसी ने वाले टॉपिक्स कराए होंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं जनरल साइंस, ठीक है। जनरल साइंस भी हमारे ये JKSSB FAA वाली ही है। तो बात करें मैक्सिमम इसमें टॉपिक टेंथ तक ही है, दैट इज, और देखो बात करो तो sources of energy, conventional source of energy, improvement, non conventional source of energy, ठीक है। फिर आपके लाइफ प्रोसेसेस आ गए, विटामिन आ गए, इन्वायरमेंट पोल्यूशन आ गए, इकोसिस्टम, ओजोन लेयर्स, ठीक है, structure of atom, solid liquid gases. अब ये भी आपकी, अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हो तो उनके तो ही 20 नंबर मैं कहूंगा कि वो कहें कि हाँ सर हमने इसे पक्का समझना है, ये 20 नंबर मैंने लाने लाए, लेकिन जो बी साइंस बैकग्राउंड के नहीं है तो अब आपके पास तो चलो टाइम तो नहीं है, मैं कहूँगा कि अब इसके ऊपर ना कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आप देख लो। अब इसके ऊपर एमसीक्यू सीरीज आपको हर आ, क्या नेशनल लेवल के जो चैनल्स हैं उन, उनमें भी मिल जाएगी, ठीक है। उधर आप ये पढ़ सकते हो, ओजोन लेयर्स के ऊपर एमसीक्यू आप देख सकते हो, नॉन कन्वेंशनल। देखो ये कुछ बेसिक टॉपिक्स होते हैं, that is ozone, ecosystem, ecosystem मैंने आपको कराया हुआ फूड चेन्स, फूड वेब्स के बारे में। फिर बात करें विटामिन, विटामिन इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में आपसे विटामिन के बारे में पूछा जाता है, डेफिशिएंसी के बारे में पूछा जाता है। फिर बात करें non conventional source of energy, वो भी आप पढ़ लीजिए, स्ट्रक्चर ऑफ एटम आप पढ़ लीजिए, ठीक है। सॉरी स्ट्रक्चर ऑफ एटम थोड़ा सा आपके लिए वास्ट हो जाएगा, जो नॉन नॉन साइंस बैकग्राउंड के, ठीक है, उनके लिए स्ट्रक्चर ऑफ एटम थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। आप ये मतलब कि कुछ ऐसे ऑप्शन है वो आप पढ़ सकते हो, सॉलिड लिक्विड गैसेस आप पढ़ सकते हो, बेसिक लिखा भी हुआ है, ठीक है। 20 नंबर की सेक्शन है। आगे बात करें देखो importance of water in life भी लिखा हुआ है इसमें। फिर बात होती है रीजनिंग। रीजनिंग देखो ये बैंकिंग वाली रीजनिंग नहीं रहती, मेंटल एबिलिटी। बैंकिंग में क्या होता है, आपके पास टाइम की कमी होती है, इसमें टाइम की कमी नहीं होगी। मैं ये कह सकता हूं कि देखो 120 क्वेश्चन है, आप बाकियों पे फोकस कर सकते हो, बाकियों पे आपको आंसर आता है तो टिक, नहीं तो क्रॉस, नहीं तो लेफ्ट कर देंगे, लेफ्ट ओवर कर देंगे, आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन बस और बस इसमें जो टाइम आपने लगाना है दैट इज ऑन रीजनिंग, थोड़ा सा सोच समझ के, जिसमें थोड़ा सा टाइम ज्यादा से ज्यादा कितने लग जाएगा, चार मिनट लग जाएंगे एक क्वेश्चन को, ठीक है, एक क्वेश्चन को चार मिनट लग जाएंगे, ज्यादा से ज्यादा कह रहा हूं, कोई कोई क्वेश्चन क्वेश्चन ऐसा होगा जो एक मिनट में भी निकलेगा। तो इस मेंटल एबिलिटी को भी ध्यान से कर लेना रीजनिंग पे। तो टाइम की आप ये, अगर आप मन से पहले ही सोच के जाओगे कि हाँ सर टाइम की कमी है, ऐसा नहीं है, 120 मिनट बहुत होते हैं, दो घंटे बहुत होते हैं हर एक एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आगे हम बात करें दैट इज कंप्यूटर एप्लीकेशन, और वो भी बात अलग है कि आप एग्जाम हॉल में बैठे तो टाइम की कमी तो ऑटोमेटिक लगती है, बस अपने ऊपर जो आपका प्रेशर है उसे हावी नहीं होने देना, उससे आपने कंट्रोल करना है। क्योंकि एंड में बच्चों की कुछ के मैसेज ये आते हैं सर उधर हम अपने प्रेशर को कंट्रोल नहीं कर सके, तो यही प्रेशर अगर आप कंट्रोल करोगे तो यही मदद करेगा। और देख सकते हो जो कंप्यूटर एप्लीकेशन जो लास्ट सेक्शन है, ये तो बिल्कुल ही पांच छह सेक्शन इसमें, छह टॉपिक इसमें डाले हैं, that is computer science, hardware, software, input output, operating system, email और एमएस, ठीक है। अब ये छह सेक्शन है। अब मैं आपको गारंटी देता हूं, आपकी जो छह सेक्शन है ना, इसमें एक इन्होंने टॉपिक नहीं भी लिखा फिर भी उसके ऊपर क्वेश्चन आने वाला है, that is our full form. एक नहीं दो क्वेश्चन लिख लीजिए इसके ऊपर, फुल फॉर्म्स के ऊपर प्रॉपर पढ़ लीजिए, फुल फॉर्म्स आने वाली है आपको, इधर इन्होंने लिखा भी नहीं है, ठीक है। तो फुल फॉर्म पढ़ लीजिए। बाकी ये भी बेसिक है, बिल्कुल बेसिक है गाइस, ये मत सोचो कि हाँ मैं कंप्यूटर की साइड का नहीं हूँ, कंप्यूटर मेरी स्ट्रीम नहीं थी, लेकिन ये बहाने होंगे, मैं कहूँगा कंप्यूटर स्ट्रीम नहीं है, लेकिन आज के टाइम पे अगर आप किसी भी कंपिटेटिव लिए प्रिपेयर करो, इंग्लिश एंड कंप्यूटर मस्ट। तो ये कंप्यूटर भी आप प्रॉपर प्रिपेयर कर लो। इसके ऊपर मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए साइंस एंड कंप्यूटर के ऊपर कुछ सेट्स निकाल पाऊं, ताकि आपके ये चालीस नंबर में भी अच्छे मार्क्स आप ला सको। तो और जब आपका ये सिलेबस कंप्लीट हो जाता है एंड के डेज में कोशिश कीजिए कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम मॉक लगा सको। आजकल डिफरेंट प्लेटफॉर्म से हर एक प्लेटफॉर्म आपको अपने MOCK TEST प्रोवाइड कर रहा है। देखो वो आप MOCK TEST दिया करो, चाहे कुछ पेड होता है, नॉमिनल से चार्ज होते हैं हर एक के, मैं यही कहूँगा वो एक तरह से मैं कहता हूँ कि इन्वेस्टमेंट की तरह होती है आपकी, अगर आप वो जॉब पाना चाहते हो, क्योंकि अगर आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हो, आपको पहले ही पता चलता है। देखो मैं भी कोशिश करूंगा कि आपको एक दो MOCK TEST प्रोवाइड कर सकूं, लेकिन गारंटी नहीं देता हूं, कोशिश मेरी यही रहेगी। लेकिन एग्जाम डेज में अभी MOCK TEST देने का कोई फ़ायदा नहीं है। मॉक जो आपके एग्जाम डेज होते हैं, एग्जाम के फोर फाइव डेज में मॉक देने का फ़ायदा है। पहले अगर आपको कोई बोल रहा है कि मॉक दे दो तो वो कोई फ़ायदा नहीं है। तो यही था, ठीक है। लास्ट थर्टी फाइव फोर्टी डेज है, इसके ऊपर निश्चिंत होके काम कीजिए, अपने ऊपर ज़्यादा मतलब बर्डन टेंशन मत लीजिए, ताकि ये ना हो जाए कि आप बीमार पड़ जाओ या फिर आपकी जो दो तीन दिन है वो और वेस्ट हो जाए। ध्यान से सोच समझ के मन लगा के थोड़ी तैयारी कीजिए, अपने आप को थोड़ा सा टाइम भी दीजिए, थोड़ा सा रिक्रिएशन पे भी फोकस करना, ठीक है। तो यही था मेरा आज का मेन मोटो। तो होप सो आपको पता चल गया होगा कि जो मैंने कहा है आपके दिमाग में बैठ गया होगा। तो ऑल द बेस्ट मैं कहूँगा। अब मैं कोशिश यही रहेगी कि आपके लिए 40 डेज में मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपकी प्रिपरेशन करा सकूँ। तो गाइस आज के लिए इतना ही। तो जो भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप अगर किसी भी कॉम्पिटेटिव के लिए प्रिपेयर करो आप इधर से आसानी से प्रिपेयर कर सको। हम आपको हर एक एग्जाम में मदद करने वाले हैं। तो गाइस आज के लिए इतना ही। तो मिलते हैं कल अपने नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए आप सबसे अलविदा।